Hello everyone, BCom part one के लिए जो आज हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Contingent Contract, यानी संयोगिक अनुबंध। यानी Contingent Contract वो अनुबंध होते हैं जो किसी घटना के घटने या नहीं घटने पर निर्भर होते हैं। यानी हम कह सकते हैं the word contingent means when an event और situation is contingent, that is depends on some other events और फैक्ट्स। यानी संयोगिक जो अनुबंध है जो घटना के घटित होने पर आधारित है, यानी सामान्य शब्दों में हम कह सकते हैं जो संयोग या अवसर पर आधारित अनुबंध होते हैं उन्हें हम संयोगिक अनुबंध कहते हैं। अतः ऐसे अनुबंध जो पूर्णतः किसी घटना के घटने, घटित होने या संयोग पर निर्भर होते हैं संयोगिक अनुबंध कहलाते हैं। क्योंकि अनुबंध व्यावसायिक क्षेत्र में भी ऐसे अवसर होते हैं जब कुछ घटनाओं के घटित होने या नहीं होने से व्यावसायिक गतिविधियों को प्रभावी रूप से संचालित करने के लिए अर्थात सर्टेनिटी लाने के लिए संयोग पर आधारित अनुबंध करने पड़ते हैं। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो 1872 है उसका सेक्शन 31 से लेकर 36 तक वो है Contingent Contract पर बेस है, यानी कि जिसमें सेक्शन 31 में कंटिजेंट अनुबंध किसे कहते हैं। तो सेक्शन 31 के अनुसार define the terms contingent contract as follow. A contingent contract is a contract to do और not to do something if some events collateral to such contract does or does not happen. यानी हम कह सकते हैं किसी कार्य को करने अथवा नहीं करने के संबंध में इस प्रकार के अनुबंध से है जो किसी ऐसी घटना के घटित होने या नहीं होने पर निर्भर है जो अनुबंध की संपार्श्विक या सहायक है। कोलेट्रल मीन्स सेकेंडरी, यानी कि उस घटना के जो कोलेट्रल जो इवेंट्स है या घटना है उस घटने के घटने या नहीं घटने पर निर्भर होती है। यदि हम सिंपल वर्ड्स में बात करें, contingent contract are the ones where the promisor performs his obligation only when certain conditions are met. यानी उस स्थिति में वचनदाता को अपने वायदे को पूरा करना है या कॉन्ट्रैक्ट उस समय वैलिड हो जाता है जब जो संयोगिक परिस्थितियां, जो कंडीशंस कॉन्ट्रैक्ट में डाली गई है वो घटित होती हैं, उस स्थिति में एक यदि वो पॉसिबल है तो पॉसिबल है उस घटना का घटित होना, तो उस स्थिति में एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बनता है। और यदि Contingent Contract में घटना का घटित होना इम्पॉसिबल हो जाता है तो उस स्थिति में जो कॉन्ट्रैक्ट है वो वॉइड या व्यर्थ माना जाता है। तो बहुत सारे हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं जहाँ Contingent Contract लागू होते हैं। नंबर वन इंश्योरेंस, यानी बीमा जो अनुबंध है वो Contingent Contract पर बेस होते हैं, यानी किसी घटना के घटने या नहीं घटने पर ही जो इंश्योरेंस क्लेम्स हैं उनको सेटल्ड किया जाता है। फॉर एग्जांपल, जैसे कोई यूनाइटेड इंश्योरेंस कंपनी है, वो कमल एंड कंपनी का अग्नि बीमा फायर इंश्योरेंस ट्वेंटी लैक्स में करती है, तो उस स्थिति में यदि कमल एंड कंपनी में आग लगती है फायर, तो कोलेट्रियल जो, जिसमें सेकेंडरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कोलेट्रियल आग, फायर, आग लगने पर ही नुकसान या क्लेम का सेटलमेंट यूनाइटेड इंश्योरेंस द्वारा किया जाता है। यानी हम कह सकते हैं यदि कमल एंड कंपनी को आग लगने से होने वाली क्षति या हानि की पूर्ति बीमा कंपनी के द्वारा की जाती है, अर्थात आग का लगना या नहीं लगना संयोग पर आधारित है, यानी आग लग सकती है या नहीं लग सकती है, वो एक कंटिजेंटल कंसेप्ट या संयोगिक या कंडीशनल या कुछ जो संयोगिक जो अनुबंध संयोगिक प्रकृति के है उस पर निर्भर करती है। सेकंड है आपका इंडेमनिटी, क्षतिपूर्ति के जो अनुबंध हैं वो भी इसी तरीके से Contingent Contract पर बेस होते हैं। इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी, यानी कोई भी बैंक यदि एक जब किसी ऋणी को भुगतान करता है या उसको लोन देना चाहता है तो उस स्थिति में बैंक एक प्राइम सिक्योरिटी चाहता है कि ये जो प्रिंसिपल डेटर्स है, जिसे मूल ऋणी भी हम कहते हैं, तो वो चाहता है कि मूल ऋणी एक, एक गारंटर, जिसे हम श्योरिटी कहते हैं, उस गारंटर की प्रतिभू दे। तो उस स्थिति में यदि प्रिंसिपल डेटर्स के द्वारा बोरोवर्स या बैंक को यदि ऋण का भुगतान नहीं किया जाता है तो उस स्थिति में जो गारंटी प्रदाता है, जिसे हम श्योरिटी या प्रतिभूकर्ता कहते हैं, उस स्थिति में यदि प्रिंसिपल डेटर्स ऋणों के भुगतान में फेलियर हो जाता है, तो उस स्थिति में जो श्योरिटी है, जो प्रतिभू करता है या गारंटी देने वाला है, उसकी संयोगिक या कोलेटरल एक लाइबिलिटी पैदा हो जाती है और उस वो एक संयोग पर निर्भर होता है, यानी कि मूल ऋणी भुगतान करने में फेल हो जाता है तो उस स्थिति में जो श्योरिटी है, प्रतिभूदाता है, उसकी लाइबिलिटी क्रिएट होती है और अनुबंध के अधीन उसके दायित्व उत्पन्न हो जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Contingent Contract, यानी अनिश्चित घटना होनी चाहिए उसमें। संयोगिक अनुबंध की आधारशिला बेस अनिश्चित घटना का घटित होना होता है, अर्थात संयोगिक अनुबंधों का निष्पादन भविष्य में किसी अनिश्चित अनसर्टेन घटना के घटित होने अथवा नहीं घटित नहीं होने पर निर्भर है। फॉर एग्जाम्पल, राम श्याम से कहता है कि यदि दिल्ली से माल आया तो मैं तुम्हें पचास टन लोहा बेचूँगा। यह अनिश्चित घटना पर आधारित है, अर्थात दिल्ली से माल आना अनिश्चित घटना है, अतः यह एक अनुबंध Contingent Contract कहलाएगा। इसके बाद है आपका घटना अनुबंध के संपार्श्विक हो, the event is collateral to the contract. संयुक्त अनुबंध में यह भी आवश्यक है कि घटना का अनुबंध के संपार्श्विक होनी चाहिए, अर्थात संयोगिक अनुबंध जिस घटना पर आधारित हो वह अनुबंध का मुख्य भाग नहीं होकर अनुबंध के समांतर होनी चाहिए, यानी सेकेंडरी कंडीशंस होनी चाहिए। अतः ऐसी स्थिति में यदि घटना का अनुबंध का सार तत्व है तो ऐसे अनुबंध संयोगिक अनुबंध की श्रेणी में नहीं आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, रमेश और प्रोफेसर दिनेश के साथ यह अनुबंध होता है कि प्रोफेसर रमेश के द्वारा दिनेश को चावल देने पर दिनेश प्रोफेसर रमेश को चार हजार रुपये क्विंटल की दर से चावलों का मूल्य चुका देगा। यह संयोगिक अनुबंध नहीं है क्योंकि प्रोफेसर रमेश का चावल देना अनुबंध का एक भाग है। थर्ड वन, घटना का घटित होना इच्छा पर निर्भर नहीं है, happening of event not depend on will. संयोगिक अनुबंध में एक विशेष तत्व विद्यमान है कि घटना का घटित होना अनुबंध के किसी प्रकार की जो पार्टीज हैं उनकी विल पर डिपेंड नहीं होना चाहिए, निर्भर नहीं होना चाहिए, यानी ये एक अनकंट्रोल्ड चर होता है जिस पर अनुबंध के पक्षकारों के द्वारा नियंत्रण संभव नहीं होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट वन है event should be uncertain nature, घटना अनिश्चित प्रकृति की हो। Event should be uncertain nature means यानी कि संयोगिक अनुबंध की जो अंतर्गत जो घटना घटित होती है वह अनिश्चित प्रकृति की होनी चाहिए। यदि घटना का घटित होना निश्चित है तो ऐसे अनुबंध को संयोगिक अनुबंध नहीं कह सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं, यानी कि हम बात करते हैं there are two types of contract conclude, यानी एब्सोल्यूट कॉन्ट्रैक्ट वो पूर्णतः कॉन्ट्रैक्ट हैं जो शर्त रहित होते हैं, जिसमें कोई कंडीशन नहीं डाली जाती है। और इसके अलावा Contingent Contract, Contingent Contract उस तरीके से वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जिसमें कुछ स्टिपुलेशंस या कुछ कंडीशंस डाली जाती है, उन कंडीशंस के होने या नहीं होने पर ही Contingent Contract बनते हैं। इसके बाद रूल्स क्या हैं, सेक्शन 32 टू 36 जो rules as to the enforcement of contingent contract are below. First, on the event of happenings, यानी सेक्शन धारा 32 के अनुसार कहा है किसी घटना के घटित होने पर, यानी कि सेक्शन 32 कहता है कि कोई भी आकस्मिकता पर आधारित अनुबंध कंटिजेंटल कॉन्ट्रैक्ट इस प्रकार के हैं कि उसमें दिया गया वचन किसी संपार्श्विक कोलेटरल भावी घटना के घटित होने पर है, तो ऐसे आकस्मिकता पर आधारित अनुबंध को उस समय एनफोर्स करवाया जा सकता है जब ऐसी घटना घटित हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, मनीषा भवानी को एक निश्चित कीमत पर अपनी मारुति कार बेचने का अनुबंध करती है, इस शर्त पर कि यदि माधुरी जिसे कार बेचने का प्रस्ताव किया गया है उसे अस्वीकार कर दे, तो ऐसी दशा में यह अनुबंध उस समय तक प्रवर्तित नहीं करवाया जा सकता या एनफोर्स नहीं करवाया जा सकता कि जब तक कि माधुरी उसे खरीदने से अस्वीकार नहीं करते। लेकिन जब माधुरी कार को खरीद लेती है तो उस स्थिति में यह अनुबंध व्यर्थ बन जाता है, यानी घटना के घटने की जो संभावना है वो इम्पॉसिबल हो जाती है। तो उस स्थिति में जो Contingent Contract है वो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट बन जाते हैं। Second one, on the event of non happening, यानी कि किसी घटना के घटित नहीं होने पर। सेक्शन 33 जब संयोगी Contingent Contract किसी घटना के घटित नहीं होने पर आधारित हैं तो ऐसी स्थिति में अनुबंध उस समय राजनियम द्वारा या एनफोर्सेबल बाय लॉ कराया जा सकता है जब उस घटना का घटित होना असंभव हो जाए। लेकिन जब वह घटना घटित हो जाती है तो ऐसी स्थिति में अनुबंध व्यर्थ बन जाता है, यानी कि जो इवेंट्स है वो घटित नहीं होना चाहिए था और इवेंट्स की इम्पॉसिबिलिटी यानी कि वो इवेंट्स घटित हो गया है, यानी अब जो नॉन हैपनिंग है वो हैपनिंग हो चुका है, इम्पॉसिबल हो चुका है, तो उस स्थिति में आपने जो कॉन्ट्रैक्ट हैं, Contingent Contract है, वो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। थर्ड वन, अनिश्चित घटना या निश्चित समय में घटित होना, happening of an uncertain event within fix period. Section 34, जब संयोगिक अनुबंध ऐसी प्रकृति का हो जो किसी विशिष्ट अनिश्चित घटना के निश्चित समय में घटित होने पर आधारित है, यानी उसमें टाइम स्टिपुलेशंस दिए हुए हैं, तो इस स्थिति में यदि ऐसे निर्धारित या निश्चित समय में घटना घटित नहीं होती है या निश्चित समय से पहले घटना का घटित होना असंभव हो जाता है तो ऐसा अनुबंध व्यर्थ माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल, रमन रामलाल से यह ठहराव करता है कि रामकृष्ण नामक जहाज के 3 माह के भीतर लौट आने पर रमन रामलाल को 51,000 रुपीस देने का प्रॉमिस करता है। यदि रामकृष्ण नामक जहाज 3 माह में लौट आता है तो अनुबंध को एनफोर्सेबल कराया जा सकता है, और लेकिन यदि रामकृष्ण नाम का जहाज 3 माह के भीतर समुद्र में डूब जाता है या 3 माह के भीतर वापस नहीं आता है तो अनुबंध वॉइड अनुबंध माना जाता है। Fourth one, non happening of event within fix period, यानी कि सेक्शन 34 में ये प्रोविजन है कि अनिश्चित घटना या निश-, या निश्चित अवधि में घटित नहीं होती है। जब संयुक्त Contingent Contract की नेचर ऐसी है जो किसी विशिष्ट अनिश्चित घटना के निश्चित समय में घटित नहीं होने पर आधारित है, तो ऐसी स्थिति में अनुबंध उस समय एनफोर्सेबल करवाया जा सकता है जब ऐसी घटना उस निश्चित समय में नहीं हुई है। लेकिन जब घटना उस निश्चित समय में हो जाती है तो ऐसी स्थिति में अनुबंध वॉइड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, रविंद्र परितोष को इलेवन थाउजेंड इस कंडीशन में देने को सहमत हो जाता है कि यदि दिल्ली से जयपुर सांगानेर हवाई अड्डे पर आने वाले जहाज सुबह नौ बजे हवाई अड्डे पर नहीं उतरे तो ऐसी दशा में यह अनुबंध उस समय प्रवर्तित या एनफोर्सेबल किया जा सकता है जब वे हवाई जहाज नौ बजे सुबह हवाई अड्डे पर नहीं उतरे। लेकिन यदि हवाई जहाज सुबह नौ बजे हवाई अड्डे पर उतर जाता है तो ऐसी स्थिति में, ऐसी कंडीशंस में अनुबंध वॉइड हो जाता है। इसके बाद फिफ्थ वन, असंभव घटना के घटित होने पर निर्भर अनुबंध, यानी कि जब संयोगिक ठहराव ऐसी प्रकृति का है जो असंभव घटना के घटित होने पर आधारित है, इम्पॉसिबल इवेंट्स है जो घटना नेचुरली जिसका घटना कभी संभव नहीं हो पाता है, तो वो भी अनुबंध व्यर्थ कॉन्ट्रैक्ट या Contingent Contract माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल, सुरेश जयश्री को पाँच हज़ार रुपये देने का ठहराव यह करता है कि यदि नरेश जयश्री के लिए आसमान से पांच तारे लाकर देवे तो यहाँ आसमान से तारे तोड़ने का घटना की घटना असंभव है, इम्पॉसिबल है, एग्जीक्यूशन इम्पॉसिबल है, तो ऐसी स्थिति में जो अनुबंध है, कंटिजेंट अनुबंध है, जो संयोग पर निर्धारित है, वो व्यर्थ अनुबंध माना जाता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आ, आ, अनुबंधों का निष्पादन, परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट किस तरीके से होता है, उसके क्या प्रकार होते हैं, टाइप्स ऑफ परफॉर्मेंस डिस्कस करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।